Hello everyone, I am doctor JEEVESH YADAV. तो आज की क्लास में अपन गोविंद पारीक के तुलनात्मक अध्ययन का 80 नंबर का जो पेज है, ठीक है, वो अपन देखेंगे। तो लास्ट क्लास में जो अपन देख रहे थे, ठीक है, आचार्य चरक के अनुसार, सुश्रुत के अनुसार तथा वाग्भट के अनुसार विभिन्न प्रकार के रोग या उपक्रम, ठीक है, उनके टाइप्स कितने हैं, भेद वगैरह कितने बताए गए हैं, उसी को ही अपन इस क्लास में कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे आपका सबसे पहले बोला गया तंत्र युक्ति के विषय में, ठीक है। तो तंत्र युक्ति के जो टाइप्स हैं, आचार्य जो चरक हैं उन्होंने कितने बताए हैं, 36 बताए हैं। तंत्र युक्ति कितने बताए हैं, 36 बताए हैं आचार्य चरक ने, जबकि आचार्य सुश्रुत ने 32 बताए हैं, ठीक है। आचार्य चरक ने 36 तंत्र युक्ति बताए हैं, जबकि आचार्य जो सुश्रुत हैं उन्होंने 32 बताए हैं। और वाग्भट ने क्या बोले हैं, वाग्भट ने भी 36 से ही माना है, ठीक है। आचार्य चरक का उन्होंने अनुसरण करते हुए 36 टाइप के तंत्र युक्ति होते हैं, ये आचार्य वाग्भट जी ने भी बोले हैं। बात करें भाव प्रकाश के विषय में, तो भाव प्रकाश ने, भाव प्रकाश ने 42 बताया है, ठीक है। भाव प्रकाश ने कितना बताया है, 42 आपके तंत्र युक्ति के टाइप्स बताए हैं। तथा भट्टर हरिश्चंद्र ने, भट्टर हरिश्चंद्र ने टोटल 40 बताए हैं, ठीक है। तो भट्टर हरिश्चंद्र ने कितने बताए हैं, 40 बताए हैं। तो ये आपको याद रखना है। तो तंत्र युक्ति के जो टाइप्स हैं, ठीक है, ये आचार्य चरक के अनुसार, ठीक है, उसके बाद में ये आचार्य सुश्रुत के अनुसार, ये आपको याद रखना है। फिर अजीर्ण के विषय में बात करें तो आचार्य जो चरक है उन्होंने उसके भेद का वर्णन नहीं किया है, जबकि आचार्य सुश्रुत ने मेनली 4 प्रकार के अजीर्ण के भेद बताए हैं। सारंगधर ने मेनली 3 प्रकार के बताए हैं जो अजीर्ण के भेद हैं वो। माधवकर जो जी हैं, ठीक है, आचार्य जो माधव जी हैं, उन्होंने टोटल 6 टाइप के, 6 टाइप के आपके अजीर्ण के भेद बताए हैं। तथा आचार्य कश्यप ने 3 प्रकार के जो है अजीर्ण के भेद बताए हैं, ठीक है। तो इसको भी याद रखना, अजीर्ण के जो भेद हैं आचार्य जो सुश्रुत हैं उनके अनुसार 4 हैं, सारंगधर के अनुसार 3 हैं, माधवकर के अनुसार 6 है, ठीक है, और आपका कश्यप के अनुसार भी 3 है, ठीक है। फिर आरोचक के भेद के विषय में बात करें तो आरोचक के टोटल आचार्य चरक ने 5 भेद बताए हैं। आरोचक के कितने भेद बताए हैं आचार्य चरक ने, 5। आचार्य सुश्रुत ने भी आरोचक के टोटल 5 भेद बताए हैं और माधवकर ने भी टोटल 5 भेद बताए हैं आरोचक के। फिर बात करते हैं अर्श के विषय में, तो अर्श के विषय में आचार्य जो चरक है उन्होंने 2 और 8 दो भेद बताए हैं, ठीक है, द्विविध और अष्टविध, ठीक है। तो ये मेनली आचार्य चरक ने बताए हैं, जबकि आचार्य जो सुश्रुत हैं उन्होंने अर्श के जो है द्विविध और षड्विध जो भेद हैं उसका वर्णन किया है, ठीक है। फिर बात करें वाग्भट ने, तो वाग्भट ने द्विविध भेद बताए हैं, 2 प्रकार के भेद बताए हैं, और वा-, और जो माधवकर जी हैं उन्होंने 6 प्रकार के अर्श के भेद बताए हैं, ठीक है। तो इसको भी आपको याद रखने हैं। फिर बात करते हैं अतिसार के विषय में, तो अतिसार के विषय में आचार्य जो चरक हैं उन्होंने टोटल 6 टाइप बताए हैं, ठीक है। अतिसार के कितने, 6 टाइप बताए हैं। सुश्रुत ने भी 6 टाइप ही बताए हैं, ठीक है। आचार्य सुश्रुत ने भी क्या है अतिसार के 6 टाइप ही बताए हैं, और जो माधवकर हैं उन्होंने भी 6 टाइप बताए हैं, ठीक है। तो सभी के अनुसार लगभग लगभग 6 हैं, बस सारंगधर ने एक एक्स्ट्रा मान लिया है, वो क्या है, एक्स्ट्रा मान लिया है, उन्होंने 7 टाइप के आपके अतिसार के मेनली भेद बताए हैं।
तो ये आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं हिक्का के विषय में, तो हिक्का के टोटल फाइव भेद बताए हैं, फाइव टाइप्स बताए हैं चरक ने। सुश्रुत ने भी फाइव टाइप्स बताए हैं, माधवकर ने भी फाइव टाइप्स बताए हैं और सारंगधर ने भी फाइव टाइप्स बताए हैं, ठीक है। तो हिक्का के सभी <coughs> सॉरी सभी आचार्यों ने कितने भेद बताए हैं, फाइव फाइव जो आपके टाइप्स हैं वो मेनली आपके बताए हैं किसके, हिक्का के, ठीक है। अम्लपित्त के विषय में बात करें तो अम्लपित्त के भेद का वर्णन चरक और सुश्रुत ने नहीं किया है, लेकिन आचार्य माधवकर ने द्विविध तथा त्रिविध जो भेद है उनका वर्णन किया है, जो आपका अम्लपित्त है उसका, ठीक है। तो अम्लपित्त के द्विविध व त्रिविध भेद का जो वर्णन है वो आचार्य माधवकर ने किया है और सारंगधर ने इसके त्रिविध भेद का वर्णन किया है अम्लपित्त के। फिर आगे बढ़ते हैं तो स्वर भेद के विषय में बात करते हैं तो स्वर भेद के टोटल जो टाइप्स हैं आचार्य चरक के अनुसार सिक्स हैं, ठीक है। आचार्य सुश्रुत के अनुसार भी सिक्स ही बताया गया है, वाग्भट ने भी सिक्स ही माना है, ठीक है। तो आपके जितने भी बृहत्तरीय हैं लगभग मान के चलो चरक, सुश्रुत और वाग्भट, इनमें क्या है सिक्स टाइप ही आपके जो है स्वर के भेद बताए गए हैं, स्वर भेद। इसके अलावा अपन बात करें कश्यप, ठीक है, सारंगधर और माधवकर, इनमें क्या है आपके जो जैसे कि कश्यप उन्होंने एट भेद बताए हैं, ठीक है, आचार्य जो कश्यप उन्होंने ही सबसे ज़्यादा माना है, ठीक है। बाकी आपके सारंगधर और माधवकर ने उन्होंने भी सिक्स यानी कि छः छः भेद ही बताए हैं। फिर आगे बढ़ते हैं तो आगे आपका क्या है, श्वास रोग के विषय में बताया गया। तो श्वास रोग के विषय में बात कर लेते हैं। तो श्वास रोग के टोटल आचार्य चरक ने कितने भेद बताए हैं, पांच भेद बताए हैं, ठीक है। आचार्य चरक ने कितने भेद बताए हैं श्वास रोग के, पांच चरक ने। इसके अलावा सुश्रुत ने कितने भेद बताए हैं, सुश्रुत ने भी पांच भेद बताए हैं। माधवकर ने कितने भेद बताए हैं, तो माधवकर ने भी पांच भेद बताए हैं, ठीक है। तो ये आपका आचार्य जो चरक है उन्होंने फाइव टाइप्स बताए हैं, आचार्य जो सुश्रुत है उन्होंने भी फाइव टाइप्स बताए हैं और माधवकर ने भी फाइव टाइप्स बताए हैं, किसके, श्वास रोग के, ठीक है। तो ये यहाँ पे बताया गया है। फिर तमक श्वास के विषय में बात करें तो तमक श्वास का जो भेद है आचार्य चरक ने दो बताए हैं, ठीक है। आचार्य जो बात करें सुश्रुत के विषय में तो आचार्य सुश्रुत ने इसके दो भेद बताए हैं, ठीक है। वाग्भट ने इसके भेदों का वर्णन नहीं किया है, ठीक है। फिर कास के विषय में बात करें तो जो कास है, कफिंग है, कास है, उसके टोटल पांच भेद आचार्य चरक ने भी माने हैं और आचार्य सुश्रुत ने भी माने हैं, ठीक है। आचार्य चरक और आचार्य सुश्रुत दोनों ने क्या है फाइव फाइव जो टाइप हैं कास के वो उन्होंने बताए हैं, तथा सारंगधर ने भी इसके फाइव टाइप्स बताए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना कि सारंगधर हो गए, सुश्रुत हो गए, चरक हो गए, इन्होंने कास के पांच भेदों का वर्णन किया है। फिर बात करते हैं हृदय रोग के विषय में, तो हृदय रोग की जो संख्या आचार्य चरक ने कितना बताया है, फाइव टाइप्स बताए हैं, ठीक है। हृदय रोग के कितने बताए हैं, पांच टाइप बताए हैं। सुश्रुत ने कितना बताया है, चार टाइप बताए हैं, और माधवकर ने भी कितना बताया है, तो पांच टाइप बताया। तो आचार्य जो चरक है उनका अनुसरण करते हुए माधवकर ने भी पांच भेद बताए हैं, ठीक है, क्योंकि आचार्य चरक ने भी पांच भेद बताए थे और आचार्य जो सुश्रुत है उन्होंने एक कम यानी कि चार भेद यहाँ बताए हैं। फिर मद की अवस्था के विषय में बात करते हैं तो मद की अवस्था तीन स्टेज होते हैं, ठीक है। तो तीन स्टेज मेनली होते हैं, तो आपके मेनली जो बृहत्तरीय हैं, ठीक है, जितने भी जैसे चरक हो गया, सुश्रुत हो गया और वाग्भट हो गया, तीनों में क्या है आपका मेनली मद की जो है तीन अवस्थाओं का वर्णन मिला गया है, मिलता है, ठीक है, तीन तीन भेद बताए हैं। मध्य की जो अवस्थाएं तीन स्टेजेस होती हैं ये बताया गया है। जबकि जो माधवकर हैं, माधवकर ने टोटल चार जो है अवस्थाओं का वर्णन किया है, फोर स्टेज होते हैं ऐसा बोला है आचार्य माधवकर ने। फिर आगे बढ़ते हैं तो मदात्य के विषय में बात करते हैं तो मदात्य के फोर टाइप्स बताए हैं, ठीक है, आचार्य चरक ने, आचार्य सुश्रुत ने भी फोर टाइप्स बताए हैं, वाग्भट ने सेवन टाइप्स बताए हैं और सारंगधर ने भी सेवन टाइप्स बताए हैं, ठीक है। तो मदात्य के फोर टाइप्स चरक ने, फोर टाइप्स सुश्रुत ने, वाग्भट ने सेवन टाइप्स और सारंगधर ने भी सेवन टाइप्स बताए हैं। फिर बात करते हैं पांडु रोग के विषय में, तो पांडु रोग की संख्या चरक के अनुसार कितना है, पाँच है, सुश्रुत के अनुसार कितना है, चार है, ठीक है। बात करें वाग्भट के अनुसार तो वाग्भट ने भी पांच भेद बताए हैं और माधवकर ने भी पांच भेद बताए हैं। तो वाग्भट और माधवकर ने भी पांच पांच भेद बताए हैं और सारंगधर ने भी पांच भेद बताए हैं, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ द जो है पांच भेद बताया गया है जो आपका पांडु है उसका। जबकि हारित ने, हारित ने कितने बताए हैं, आठ बताए हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। फिर कुष्ठ के विषय में बात करें तो कुष्ठ की जो संख्या है, मतलब जो आचार्य चरक हैं उन्होंने क्या है सेवन भी माना है, अट्ठारह भी माना है और असंख्य भी बोले हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, सेवन भी, अट्ठारह भी और असंख्य भी, सात, अट्ठारह, असंख्य, ये क्या है कुष्ठ के भेद आचार्य चरक ने माने हैं। जबकि आचार्य सुश्रुत ने अट्ठारह भेद माने हैं, ठीक है। वाग्भट ने क्या है अट्ठारह माने हैं, ठीक है। माधवकर ने भी अट्ठारह माने हैं, कश्यप ने भी अट्ठारह माना है और भेल ने भी अट्ठारह माना है, ठीक है। तो ये चीज़ को आपको याद रखना है, ठीक है। वाग्भट, माधवकर, भेल, कश्यप सब ने क्या है इक्वल ही माने हैं। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं तो आगे आपका क्या है कामला रोग के विषय में यहाँ पे बताया गया है। तो जो कामला है तो कामला के कितने भेद हैं आचार्य चरक के अनुसार, दो हैं, ठीक है। इसके अलावा आचार्य जो सुश्रुत हैं उनके अनुसार कितने हैं, दो हैं, ठीक है। सारंगधर ने कितने बताए हैं, एक भेद बताए हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। फिर उसके बाद हम बात करें विसर्प के विषय में, तो विसर्प में मेनली कितने बताए गए हैं स्थान भेद के आधार पर जो विसर्प होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। दोषानुसार बात करें तो सात प्रकार के होते हैं और ये क्या है आचार्य चरक ने बोले हैं। जबकि विसर्प के पांच टाइप का वर्णन आचार्य सुश्रुत ने किया है। माधवकर ने टोटल सात टाइप के विसर्प बताए हैं और सारंगधर ने नौ टाइप के आपके विसर्प बताए हैं। तो माधवकर ने सात टाइप के और सारंगधर ने नौ टाइप के विसर्प के भेद बताए हैं। मूत्रकृच्छ के विषय में बात करें तो मूत्रकृच्छ में की जो आपका आचार्य जो चरक है उनके अनुसार कितने भेद हैं, आठ भेद हैं। आचार्य सुश्रुत ने भी मूत्रकृच्छ के आठ ही भेद बताए हैं, ठीक है, और माधवकर ने भी आठ ही भेद बताए हैं। बस आचार्य जो वाग्भट जी हैं उन्होंने चार भेद बता दिए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ को याद रखना, आचार्य जो वाग्भट जी हैं उन्होंने चार भेद बता दिए हैं मूत्रकृच्छ का, बाकी आचार्यों के अनुसार आठ आठ भेद हैं। फिर मूत्राघात के विषय में बात करें तो मूत्राघात में आपका जो है वस्ती दोष, ठीक है, मूत्राघात टोटल आठ होते हैं, ठीक है। वस्ती दोष के विषय में बात करें, ठीक है, आचार्य चरक ने कितने बताए हैं? आठ भेद बताए हैं मूत्राघात के, ठीक है। वस्ती जो दोष होता है वो तेरह बताया है, किसने? आचार्य चरक ने। इसके अलावा आचार्य जो सुश्रुत है उन्होंने मूत्राघात के टोटल बारह भेद बताए हैं, ठीक है, आचार्य सुश्रुत ने। वाग्भट ने बीस भेद बताए हैं, ठीक है, मूत्राघात के, और माधवकर ने भी तेरह भेद बताए हैं। तो ये चीज़ को आपको याद रखना है। फिर भगंदर के विषय में बात करें तो भगंदर के जो भेद हैं उनका वर्णन आचार्य चरक ने नहीं किए हैं, जबकि आचार्य सुश्रुत ने भगंदर के पांच भेद बताए हैं, ठीक है। सारंगधर और वाग्भट ने भगंदर के कितने भेद बताए हैं? आठ आठ भेद बताए हैं, ठीक है, एट एट टाइप्स जो है आपके भगंदर के माने हैं सारंगधर तथा वाग्भट जी ने। प्रतिश्याय के विषय में बात करें तो प्रतिश्याय के टोटल चार प्रकार होते हैं, ये आचार्य चरक ने बोले हैं चार प्रकार के प्रतिश्याय होते हैं। आचार्य सुश्रुत ने पांच प्रकार के आपके बताए हैं प्रतिश्याय के जो टाइप्स हैं पांच प्रकार के होते हैं। इसके अलावा रस रत्न समुच्चय में टोटल छः प्रकार जो है आपके प्रतिश्याय के बताए गए हैं, ठीक है। तो प्रतिश्याय के चार भेद आचार्य चरक ने, पांच जो भेद हैं वो आचार्य सुश्रुत ने तथा रस रत्न समुच्चय के अनुसार छः भेद बताए गए प्रतिश्याय के, ठीक है। देन आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे शिरो रोग के विषय में बताया गया है। तो शिरो रोग की जो संख्या है वो आचार्य चरक ने कितनी बताई है? पाँच बताई है, ठीक है। और आचार्य जो सुश्रुत है उन्होंने कितना बताया है? ग्यारह बताया है, ठीक है। वाग्भट ने कितना बताया है? वाग्भट ने दस बताया है। वाग्भट ने कितना? दस बताया है। सारंगधर ने कितना बताया है? तो सारंगधर ने दस बताया है। माधवकर ने कितना बताया है? तो माधवकर ने पाँच बताया है, ठीक है। तो सारंगधर, वाग्भट इन्होंने इक्वल माने हैं, टेन माना है इन्होंने। माधवकर ने आचार्य चरक का अनुसरण करते हुए चरक ने भी पाँच बताया था, तो माधवकर ने भी पाँच बताया है और आचार्य सुश्रुत ने ग्यारह बताया है, ठीक है। फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं तो गुल्म के भेद के विषय में तो आचार्य चरक ने पांच प्रकार के बताए हैं, ठीक है, सुश्रुत ने नहीं माना है। इसके अलावा इसके भेदों का वर्णन नहीं किया मतलब, ठीक है। इसके अलावा बात करें जो माधव है, ठीक है, उसने क्या है मार्ग भेद के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं ऐसा बोले हैं गुल्म को। इसके अलावा भेल ने जो है गुल्म के दो भेद बताए हैं और सारंगधर ने तीन भेद बताए हैं, तो ये चीज़ आपको याद रहना चाहिए। फिर बात करते हैं रक्तपित्त के विषय में। तो रक्तपित्त के विषय में दोष भेद से जो रक्तपित्त है, दोष भेद से जो रक्तपित्त है उसके तीन प्रकार बताए गए हैं, ठीक है, दोष भेद से तीन है। इसके अलावा अगर बात करें मार्ग भेद से, ठीक है, दो हैं, ये आचार्य चरक बोलते हैं। तो दोष भेद के आधार पर जो रक्तपित्त है वो तीन है, ठीक है। और आचार्य जो क्या बोलना चाहिए, मार्ग भेद के आधार पर बात करें तो दो है, ये आचार्य चरक बोलते हैं। जबकि आचार्य जो सुश्रुत हैं उन्होंने दोष भेद के आधार पर चार और सात प्रकार के आपके जो है रक्तपित्त बताए हैं, मतलब दोष भेद के आधार पर चार और सात होते हैं और मार्ग भेद के आधार पर दो होते हैं। माधव के विषय में बात करें तो माधव ने मार्ग भेद के आधार पर तीन बताए हैं, भेल ने दो बताए हैं और सारंगधर ने तीन बताए हैं, तो ये आपको याद रखना है। फिर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपके वृद्धि रोग के विषय में बोला गया। तो वृद्धि रोग के विषय में बात करें तो वृद्धि जो रोग है, ठीक है, उसकी संख्या आचार्य जो चरक है, ठीक है, उन्होंने तीन भेद बताए हैं और सुश्रुत ने सात भेद बताए हैं। वाग्भट ने भी सुश्रुत का अनुसरण करते हुए, ठीक है, वाग्भट और माधवकर ने सुश्रुत का अनुसरण करते हुए सात भेदों का वर्णन किया है, ठीक है। श्लीपद के विषय में बात करें तो श्लीपद का जो वर्णन है नहीं किया है, ठीक है, उनके भेदों का वर्णन नहीं किया, मतलब श्लीपद का वर्णन किया है आचार्य चरक ने और उनके भेदों का वर्णन नहीं किया है। जबकि आचार्य जो सुश्रुत हैं उन्होंने कितने भेद बताए हैं, तीन भेद बताए हैं, किसके, श्लीपद के। माधवकर ने कितने भेद बताए हैं, तो माधवकर ने भी तीन भेदों का वर्णन किया है। बात करें शोथ के विषय में तो शोथ के जो टाइप्स हैं, ठीक है, कितने बताए हैं आचार्य चरक ने, द्विविध, त्रिविध, सप्तविध, ठीक है, चतुर्विध टाइप के आपके जो है जो टाइप्स हैं, ठीक है, शोथ का वर्णन किया, दो, तीन, सात, चार, ठीक है। आचार्य जो सुश्रुत हैं उन्होंने छः प्रकार बताए हैं, ठीक है, शोथ के। इसके अलावा वाग्भट ने कितने बताए हैं, वाग्भट और माधवकर ने, तो वाग्भट और माधवकर ने नौ बताए हैं, ठीक है, दोनों ने नौ नौ अलग अलग, वाग्भट ने भी नौ और माधवकर ने भी नौ। बात करें प्रमेह के विषय में तो प्रमेह जो होता है उसके जो है मेनली आचार्य जो चरक हैं, ठीक है, उन्होंने दो तथा बीस प्रकार के आपके जो हैं दो, मतलब दो टाइप से बताए हैं, द्विविध और जो आपका बीस प्रकार के हैं, ठीक है। और सेम जो है आपके आचार्य सुश्रुत ने भी बताया है दो व बीस, ठीक है। वाग्भट ने भी दो व बीस बताया है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। तो इसमें मैं बहुत सारी चीज़ों को करेक्ट किया हूँ, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो रेफरेंस वाइज आप देख सकते हो, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो करेक्शन के साथ में मैं आप लोगों के ये नोट्स क्रिएट करके आप लोगों को जो है प्रोवाइड करा रहा हूँ ये स्टडी मटेरियल, ठीक है। तो ये चीज़ को थोड़ा ध्यान रखना। और देखो यहाँ पे आप कोड वगैरह यूज़ करोगे उससे ज़्यादा बेटर तो मैं ये बोलूँगा कि नंबरिंग याद कर लो, ठीक है। हाँ थोड़ा समय लगेगा, ठीक है, ज़्यादा नहीं है, दो तीन पेजेस ही हैं, पीछे के जो पेजेस हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आपको रटना ही पड़ेगा, ठीक है। इसमें कोड नहीं चलेगा। जैसे कि टाइप्स में आप कोड देखोगे, जैसे संहिता भी चलेगा तो संहिता में अपन कोड के विषय में बात करेंगे, जो डिसीज़ के टाइप्स हैं उसमें आप कोड यूज़ करोगे और करो उस ज़रूरी भी है, ठीक है, लेकिन हर चीज़ में कोड यूज़ करना ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से ये थोड़ा ध्यान रखना। बाकी रहा यहाँ पे इस नोट्स का पासवर्ड के विषय में, तो इस नोट्स का जो पासवर्ड है शोथ के चरक ने कितने बताए हैं, दो तीन सात चार, ठीक है, ये मेरे इस नोट्स का पासवर्ड रहेगा, ठीक है। तो आज की जो क्लास है वो यहीं पे एंड करते हैं, नेक्स्ट क्लास में ना इसके आगे अपन देखेंगे, ओके, ठीक है। तो फिर thank you class.